बिहार के अंदर जिस तरह से ताबड़तोड़ अपराध बढ़ रहा है और सुशासन बाबू फर्जी आंकड़ा पेश कर रहे हैं कि अपराध घट रहा है, लोग दहशत में है। नटवर कुमार अग्रवाल को कल ही रात्रि में वो अपने व्यापार करके लौट रहे थे, गोली मार दिया उनके आवास पहुंचते पहुंचते, उनके थैला को भी छीन करके भागा। हमने उनके घर पर भी गया, अस्पताल में भी गए देखने के लिए, आईसीयू में भर्ती है, गंभीर स्थिति है। दो दिन पहले समस्तीपुर गया था, रघुवीर स्वर्णकार के यहाँ, जिसकी गोली मारकर हत्या की गई, अभी तक गिरफ्तारी किसी का नहीं हुआ। और वहाँ का प्रशासन अपराधी को पकड़ने की बजाय जो मृतक के परिवार और उसके बच्चे को थाना बुलाता है एक बजे दिन में और अढ़ाई बजे दिन में वो आता है और एक बजे रात को उसको छोड़ता है। एक तरह से मानसिक टॉर्चर किया जा रहा है ताकि थाना में कम से कम मुकदमा दर्ज हो। और इस तरह के प्रशासनिक मानसिकता से जो ये आंकड़े का ग्राफ दिखाते हैं, ये दुर्भाग्यपूर्ण है। अपराध और भ्रष्टाचार के मामले में ये लोगों को जितना वर्गलाने का प्रयास करें, आज समस्तीपुर में मोहम्मद दानिश और उन इसकी अरेस्टिंग भी हुई थी। जो मृतक था उसके बच्चे कोचिंग सेंटर चलाता था, वहां पर आकर के लड़कियों के साथ छेड़छाड़ इन लोगों के द्वारा किया गया। सभी ने पकड़कर थाना प्रभारी के सुपुर्द किया और वो उसी समय धमकी दिया था कि मैं जेल से जब बाहर आऊँगा तो बता दूंगा। थाना प्रभारी काउंटर केस करके उसके बच्चे को परेशान कर करके दोनों के बीच समझौता करवा दिया। और जब वो निकला बाहर तो आज घटना वहाँ घटित हुआ। चार दिन हो गया, चार पाँच पाँचवा दिन है और अभी तक गिरफ्तारी नहीं होना इतना गंभीर मामला में वहाँ के पूरे मोहल्ले के लोगों ने जब हम लोग गए थे, कहा था कि ये थाना प्रभारी भारी भ्रष्ट है, ये दारू बेचने वालों की गैंग के साथ थाना में बैठता है, उसके साथ वहाँ के डीएसपी और थाना प्रभारी का संरक्षण प्राप्त है, नहीं चाहिए। और थाना प्रभारी डीएसपी पर भी आरोप लगा है। लेकिन सरकार ये समझाने में लगी हुई है कि अपराध घट रहा है। छिनतई की घटना इतना बढ़ गया है कि पटना के अंदर अब लोग भयभीत हैं। यहाँ की महिलाएं सोना के चैन पहन करके निकलने में डर रही है और सरकार की इस तरह की मानसिकता कहीं न कहीं लोगों को भयभीत कर रहा है। ऐसे सुशासन बाबू कुर्सी कुमार 2000 में आए थे और उन्होंने उस अराजकता के माहौल को नहीं देखा। मंत्री के रूप में थे, आए थे, बहुमत नहीं सिद्ध हुआ, फिर जाके दिल्ली में मंत्री बन गए। भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने संघर्ष किया, अपना खून और पसीना बहाया, लड़ा और जहां से हम चले थे इस अराजकता के विरोध में आज इन्होंने खुद गलबहियां करके 2013 में 23 सीट पर जो अराजकता फैलाने वाले राजद के लोग थे वो 23 सीट पर पहुंचे थे और उस 23 सीट वाले को फिर सरकार में लाकर उसके मनोबल को बढ़ाकर, अपराधियों के मनोबल को बढ़ाकर अराजकता का वातावरण इन्होंने बनाया। जब इनकी परेशानी हुई तो फिर उन्होंने भागा, भारतीय जनता पार्टी के साथ मिला और भारतीय जनता पार्टी ने सोचा कि इनको पश्चाताप हो रहा है कि हमसे गलती हो गई, लेकिन ये बड़े भाई और छोटे भाई अंदर से मिले हुए हैं। बिहार के अंदर अराजकता फैलाने में इनकी भी कम भूमिका नहीं है और आज जितनी भी अपराध की घटना हो रही है, पुलिस प्रशासन का मनोबल गिरा हुआ है, पुलिस प्रशासन दबाव में काम कर रही है, अपराध की घटना थाना में दर्ज नहीं हो पा रहा है और जो दर्ज करता है उसको टॉर्चर किया जा रहा है, एक नकारात्मक वातावरण बनाया जा रहा है।
ये लाख सफाई दे दें, अगर जो इस तरह की वातावरण को नहीं रोका गया और अपराधियों की सरकार चलाते रहे तो पूरी तरह से अराजकता की पूर्ण जिम्मेवार मुख्यमंत्री जी होंगे। मुख्यमंत्री जी बिहार के अंदर भ्रष्टाचार और अपराध की गंगोत्री तो बहा ही रहे हैं, उसे संरक्षित भी कर रहे हैं। आपने देखा कि प्रमाण के साथ जिस विषय को हमने भ्रष्टाचार का मामला को रखा था, आज तक उसका जवाब इन्होंने नहीं दिया और वो मामला हम छोड़ेंगे नहीं। हर विभाग के अंदर कई भ्रष्टाचार का मामला उजागर होगा, लेकिन भ्रष्टाचार और अपराध को लेकर के ये देश की राजनीति का जो सपना देख रहे हैं, यह दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण है कि जो अपना राज्य नहीं सही ढंग से संभाल पाए, जो राज्य के अंदर एक भय का वातावरण, अपराध का वातावरण बना है और उस अपराध को रोकने में असफल हैं। अब उन्हीं का एक आंकड़ा है, उन्होंने दिया है कि संज्ञेय अपराध, अब देखिए संज्ञेय अपराध अट्ठाईस हजार दो लाख बिरासी हजार सड़सठ।
Republicannews से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए यहाँ बेल को दबाएँ। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।